Welcome friends हमारे YouTube channel RK nursing academy में। फ्रेंड्स बहुत ही महत्वपूर्ण क्वेश्चन है जो कि आने वाली सभी परीक्षाओं के लिए वेरी वेरी इंपॉर्टेंट है। तो फ्रेंड्स बिल्कुल भी वीडियो को स्किप ना करें और पूरा वीडियो लास्ट तक देखें। फ्रेंड्स सभी क्वेश्चन प्रीवियस ईयर में पूछे गए क्वेश्चन है और मोस्ट रिपीटेड क्वेश्चन है फ्रेंड्स। तो पढ़ें क्वेश्चन को और आंसर दें। Who is principal worker in ICDS project? ICDS परियोजना में प्रमुख कार्यकर्ता कौन है? बताएं फ्रेंड्स क्या होगा इसका right answer. Who is principal worker in ICDS project? ICDS परियोजना में प्रमुख कार्यकर्ता कौन है? ऑप्शन आपके स्क्रीन पर है फ्रेंड्स, गेस करें। बहुत ही सिंपल क्वेश्चन है फ्रेंड्स। और फ्रेंड्स ज़्यादा से ज़्यादा आप कमेंट बॉक्स में आंसर भी दिया करें जिससे आपकी तैयारी बेहतर हो सके। तो बताएं फ्रेंड्स क्या होगा इसका राइट आंसर। तो यहाँ पे ऑप्शन सी आपका राइट होगा, आंगनवाड़ी वर्कर। ठीक है, आंगनवाड़ी कार्यकर्ता, ऑप्शन सी आपका राइट है। चलिए फ्रेंड्स हम नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। क्वेश्चन नंबर यहाँ पे 2 है। पढ़ें क्वेश्चन नंबर 2 को और आंसर दें फ्रेंड्स। क्या होगा इसका राइट आंसर गेस करें। सिंपल क्वेश्चन है फ्रेंड्स, आप पढ़कर तुरंत आंसर दे सकते हैं क्योंकि फ्रेंड्स ये मोस्ट रिपीटेड क्वेश्चन है, कई बार पूछे जा चुके हैं और बहुत ही सिंपल है। ICDS programme under running, बताएं फ्रेंड्स क्या होगा इसका right answer. ICDS programme running under ICDS कार्यक्रम के अंतर्गत चल रहा है। बताएं फ्रेंड्स जो ICDS कार्यक्रम है ये किसके अंतर्गत चलाया जा रहा है? जो इंटीग्रेटेड चाइल्ड डेवलपमेंट सर्विस है ये फ्रेंड्स किसके अंतर्गत चल रही है? तो बताएं फ्रेंड्स क्या होगा इसका right answer. ICDS programme running under, ICDS कार्यक्रम किसके अंतर्गत चलाया जा रहा है? तो फ्रेंड्स यहाँ पे ऑप्शन सी आपका राइट होगा, department of social welfare. Department of social welfare के अंतर्गत आपका ये प्रोग्राम चलाया जा रहा है, इंटीग्रेटेड चाइल्ड डेवलपमेंट सर्विस। ठीक है, ये चलाई जा रही है department of social welfare. Explain देख लें फ्रेंड्स यहाँ पे कि ICDS को 1975 में भारत सरकार द्वारा, ICDS को 1975 में भारत सरकार के द्वारा ministry of social and women's welfare के नीचे अगस्त 1974 में नेशनल पॉलिसी फॉर चिल्ड्रेन, 1974 में नेशनल पॉलिसी फॉर चिल्ड्रेन ग्रहण करने के बाद शुरू किया गया था। चलिए फ्रेंड नेक्स्ट क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर 3। पढ़ें क्वेश्चन नंबर 3 को और आंसर दें। बताएं फ्रेंड्स क्या होगा इसका राइट आंसर। अच्छे से पढ़ लें फिर आंसर दें। Activities of ICDS programme included all of the following except. ICDS कार्यक्रम की गतिविधियों में निम्नलिखित को छोड़कर सभी शामिल हैं। बताएं फ्रेंड्स क्या होगा इसका right answer. Activities of ICDS programme included all of the following except. Simple question है फ्रेंड्स, गेस करें क्या होगा इसका राइट आंसर। देखिए फ्रेंड्स ICDS से जितने भी क्वेश्चन बन रहे थे हमने सारे क्वेश्चन पुटअप कर दिए हैं। पढ़ें क्वेश्चन को और आंसर दें। Activities of ICDS programme included all of the except All of the following except. तो देखिए यहाँ पे ऑप्शन डी फ्रेंड्स राइट होगा, attending women during international period. Option D यहाँ पे आपका राइट होगा, attending women during यहाँ पे इंटरनेटल पीरियड। ठीक है, गलती इससे यहाँ इंटरनेशनल निकल गया। ठीक है, यहाँ पे internatal period, attending women during internatal period, option D यहाँ पे आपका राइट होगा। चलिए फ्रेंड्स यहाँ पे क्वेश्चन नंबर 4 पढ़ें, क्वेश्चन नंबर 4 को और आंसर दें फ्रेंड्स। क्या होगा इसका राइट आंसर गेस करें, पहले अच्छे से पढ़ लें उसके बाद आंसर दें। फ्रेंड्स जब तक क्वेश्चन समझ में ना आ जाए तब तक आप आंसर ना दिया करें फ्रेंड्स। बहुत ही देखिए सिंपल क्वेश्चन है, ऐसा नहीं है कि बहुत ज़्यादा टफ क्वेश्चन है, क्योंकि फ्रेंड्स रिपीटेड क्वेश्चन है, बहुत बार पूछे गए क्वेश्चन है ये। अच्छे से पढ़ लें उसके बाद आंसर दें। किशोरी शक्ति योजना स्कीम, किशोरी शक्ति योजना स्कीम को किसका इंफ्रास्ट्रक्चर यूज करते हुए इम्प्लीमेंट किया गया है या किया गया था? Kishori Shakti Yojana scheme was implemented using whose infrastructure. बताएं फ्रेंड्स क्या होगा इसका राइट आंसर गेस करें। किशोरी शक्ति योजना स्कीम को किसका इंफ्रास्ट्रक्चर यूज करते हुए इम्प्लीमेंट किया गया था? ऑप्शन आपके स्क्रीन पर है, गेस करें फ्रेंड्स। तो देखिए यहाँ पे फ्रेंड्स ऑप्शन बी आपका राइट होगा, ICDS integrated child development service, option B आपका राइट होगा। चलिए आप एक्सप्लेन देख लेते हैं फ्रेंड्स की किशोरी शक्ति योजना स्कीम को ICDS project के तहत 11 से 18 साल की लड़कियां अर्थात एडोलेसेंट 19 यहाँ पे फ्रेंड्स 19 गर्ल्स जो थी उनके लिए शुरू किया गया था फ्रेंड्स। ठीक है, किशोरी शक्ति योजना स्कीम को ICDS project के तहत फ्रेंड्स 11 से 18 साल की जो लड़कियां थी, एडोलेसेंट लड़कियां थी, और वो 19 लड़कियों के लिए शुरू किया गया था। चलिए फ्रेंड्स अगला क्वेश्चन देखते हैं। क्वेश्चन नंबर यहाँ पे 5 है, पढ़ें क्वेश्चन नंबर 5 को और आंसर दें। पढ़ें पहले अच्छे से उसके बाद आंसर दें। क्वेश्चन को समझ लें तभी आंसर दें। निम्न में से कौन सा इंडिया में एक मेजर न्यूट्रिशनल प्रोग्राम नहीं है? Which of the following is not a major nutritional programme in India? Option आपकी स्क्रीन पर है, गेस करें क्या होगा इसका राइट आंसर। निम्न में से कौन सा इंडिया में एक मेजर न्यूट्रिशनल प्रोग्राम नहीं है फ्रेंड्स? बताएं क्या होगा इसका right answer. Which of the following is not a major nutritional programme in India? तो फ्रेंड्स यहाँ पे ऑप्शन डी आपका राइट होगा, water supply and sanitation programme. Option D आपका राइट है, water supply and sanitation programme. चलिए फ्रेंड्स नेक्स्ट क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर 6, पढ़ें क्वेश्चन नंबर 6 को और आंसर दें।
Mid day meal programme प्रतिदिन कितनी कैलोरीज और प्रोटीन प्रदान करता है? बताएं फ्रेंड्स क्या होगा इसका right answer. Mid day meal programme प्रतिदिन कितनी कैलोरीज और प्रोटीन्स प्रदान करता है? How many calories and proteins does the mid day meal programme provide per day? बताएं फ्रेंड्स क्या होगा इसका राइट आंसर। पढ़ लें अच्छे से और आंसर दें। और फ्रेंड्स ये भी बताएं कि मिड डे मील प्रोग्राम कब लॉन्च किया गया था। मिड डे मील जो प्रोग्राम है ये कब लॉन्च किया गया था फ्रेंड्स? बताएं क्या होगा इसका राइट आंसर, पहले गेस करें और ज़रूर बताएं कि ये कब लॉन्च किया गया था। तो देखिए फ्रेंड्स यहाँ पे ऑप्शन सी आपका राइट होगा, 300 कैलोरीज और 8 से 12 ग्राम प्रोटीन्स। ठीक है, 300 कैलोरीज और 8 से 12 ग्राम प्रोटीन्स। चलिए फ्रेंड्स एक्सप्लेन देखते हैं। यहाँ पे mid day meal programme school lunch programme होता है फ्रेंड्स। ये मिड डे जो मील प्रोग्राम है ये स्कूल में जब लंच होता है तब दिया जाता है फ्रेंड्स के तहत। ठीक है, मिड डे मील प्रोग्राम के तहत घर की रेगुलर डाइट के अतिरिक्त बच्चों की कुल प्रोटीन जरूरत का 1/2 एवं कुल एनर्जी जरूरत का 1/3 भाग स्कूल लंच से मिलना चाहिए। प्राथमिक शिक्षा को पोषण संबंधी सहयोग देने के लिए केंद्र द्वारा प्रायोजित एक कार्यक्रम जिसे मिड डे मील स्कीम के नाम से जाना जाता है, इसको 15 अगस्त 1995 को फ्रेंड्स ये कब लागू हुई थी? तो फ्रेंड्स ये 15 अगस्त 1995 को प्रति बच्चा प्रतिदिन 300 कैलोरी एवं 8 से 10 ग्राम प्रोटीन उपलब्ध कराने के लिए लंच किया, यहाँ पे लॉन्च किया गया, जिसे फ्रेंड्स 2004 में पुनः रिवाइज किया गया। तो फ्रेंड्स ये कब लागू किया गया? तो ये 15 अगस्त 1995 को फ्रेंड्स मिड डे मील कार्यक्रम पूरे भारत में लागू कर दिया गया। ठीक है, और फ्रेंड्स इसे प्रति बच्चा प्रतिदिन 300 कैलोरीज और 8 से 10 ग्राम या 8 से 12 ग्राम प्रोटीन उपलब्ध कराने के लिए लॉन्च किया गया, जिसे 2004 में से पुनः रिवाइज कर दिया गया। तो चलिए फ्रेंड्स अगला क्वेश्चन देखते हैं, क्वेश्चन नंबर 7। पढ़ें क्वेश्चन नंबर 7 को और आंसर दें। बताएं फ्रेंड्स क्या होगा इसका राइट आंसर। क्वेश्चन को पहले पढ़ें फिर आंसर दें। All of the following are community nutrition programmes for children except. निम्नलिखित को छोड़कर सभी बच्चों के लिए सामुदायिक पोषण कार्यक्रम है। All of the following are community nutrition programmes for children except. निम्नलिखित को छोड़कर सभी बच्चों के लिए सामुदायिक पोषण कार्यक्रम है। बताएं क्या होगा इसका राइट आंसर फ्रेंड्स। ऑप्शन आपकी स्क्रीन पर है और सिंपल क्वेश्चन है, गेस करें। तो देखिए यहाँ पे ऑप्शन ए आपका राइट होगा, iron and folic acid supplementation. ठीक है, आपका ऑप्शन ए आपका राइट है। अब यहाँ पे आप एक्सप्लेन देख लें।
आयरन और फोलिक एसिड सप्लीमेंटेशन के अलावा अन्य सभी प्रोग्राम केवल बच्चों के लिए ही हैं। आयरन और फोलिक एसिड सप्लीमेंटेशन के अलावा जितने भी प्रोग्राम दिए गए हैं वो सभी बच्चों के लिए हैं। अब यहाँ पे आप देख सकते हैं कि कौन कौन से प्रोग्राम यहाँ पे दिए गए हैं, तो ये देख लें। ठीक है, यहाँ पे विटामिन ए प्रोफाइलैक्सिस, ठीक है, विटामिन ए प्रोफाइलैक्सिस और यहाँ पे बालवाड़ी न्यूट्रिशन और यहाँ पे मिड डे मील। ठीक है, ये सभी बच्चों के लिए, हालांकि आपका iron and folic acid supplementation को छोड़कर बाकी सभी बच्चों के लिए। तो अब यहाँ पे देख लें आप, यद्यपि आयरन और फोलिक एसिड सप्लीमेंटेशन नाम का कोई प्रोग्राम नहीं है, ठीक है, इसका नाम प्रोफाइलैक्सिस अगेंस्ट न्यूट्रिशन एनीमिया होता है। देखिए फ्रेंड्स, ये आयरन और फोलिक एसिड सप्लीमेंटेशन नाम का कोई भी प्रोग्राम नहीं है, इसका जो नाम है वो प्रोफाइलैक्सिस अगेंस्ट न्यूट्रिशन या न्यूट्रिशनल एनीमिया है। चलिए हम नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। क्वेश्चन नंबर 8 है, पढ़ें क्वेश्चन नंबर 8 को और आंसर दें फ्रेंड्स, बताएं क्या होगा इसका राइट आंसर, गेस करें। पहले क्वेश्चन को अच्छे से पढ़ें फिर आंसर दें। पेम मेनली फाउंड इनटू, ये फ्रेंड्स पेम क्या है बताएं फ्रेंड्स, क्या होगा इसका राइट आंसर, गेस करें। पेम मुख्य रूप से पाया जाता है, बताएं फ्रेंड्स ये किन में मुख्य रूप से पाया जाता है। पेम प्रोटीन एनर्जी मलन्यूट्रिशन, ठीक है, जो इसका पूरा नाम होता है पेम का, ये प्रोटीन एनर्जी मलन्यूट्रिशन होता है। अब बताएं फ्रेंड्स ये मुख्य रूप से पाया जाता है, तो इन्फेंट अंडर वियनिंग, ठीक है, यहाँ पे ऑप्शन आपका ए राइट होगा फ्रेंड्स, इन्फेंट अंडर वियनिंग। तो यहाँ पे आप एक्सप्लेन देख लें कि प्रोटीन एनर्जी मलन्यूट्रिशन अर्थात पेम प्राय जीवन के प्रथम वर्ष में अधिक होता है, यद्यपि यह सामान्य रूप से 5 साल से पहले तक प्री स्कूल एज में होता है फ्रेंड्स। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं फ्रेंड्स, क्वेश्चन नंबर 9। पढ़ें क्वेश्चन नंबर 9 को और आंसर दें। बताएं फ्रेंड्स क्या होगा इसका राइट आंसर, पहले अच्छे से पढ़ लें फिर आंसर दें। क्वेश्चन को अच्छे से पढ़ें। यह जानकर कि कुपोषण बार बार होने वाली कम्युनिटी हेल्थ प्रॉब्लम होती है, यह जानकर कि कुपोषण बार बार होने वाली कम्युनिटी हेल्थ प्रॉब्लम्स होती है, आपने न्यूट्रिशनल असेसमेंट कंडक्ट करने का निर्णय लिया है। कौन सी जनसंख्या विशेष रूप से पेम अर्थात प्रोटीन एनर्जी मलन्यूट्रिशन के लिए सुग्राही अर्थात ससेप्टिबल होती है? तो बताएं फ्रेंड्स क्या होगा इसका राइट आंसर, पढ़ लें अच्छे से, समझ लें तभी आंसर दें। Recognising that malnutrition is a recurring community health problem, you have decided to conduct a nutritional assessment which populations are particularly susceptible to PEM. बताएं फ्रेंड्स क्या होगा इसका राइट आंसर, गेस करें। पढ़ लें पहले अच्छे से, उसके बाद ही आंसर दें।
तो फ्रेंड्स यहाँ पे ऑप्शन आपका बी राइट होगा, अंडर 5 ईयर ओल्ड चिल्ड्रेन। ठीक है, ऑप्शन बी यहाँ पे आपका राइट है, अंडर 5 ईयर ओल्ड चिल्ड्रेन। चलिए फ्रेंड्स अब नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। क्वेश्चन नंबर 10 है, पढ़ें क्वेश्चन नंबर 10 को और आंसर दें। The first indicator of PEM in children is, बच्चों में PEM का पहला संकेतक कौन सा है? बताएं फ्रेंड्स क्या होगा इसका राइट आंसर। पढ़ें क्वेश्चन को अच्छे से और आंसर दें। The first indicator of PEM in children is. तो देखिए फ्रेंड्स यहाँ पे ऑप्शन आपकी स्क्रीन पर हैं, गेस करें क्या होगा इसका राइट आंसर, बताएं, पढ़ ले अच्छे से। ऑप्शन सी यहाँ पे फ्रेंड्स राइट है आपका, अंडरवेट फॉर एज। ठीक है, ऑप्शन सी ये आपका राइट है, अंडरवेट फॉर एज। एक्सप्लेन देख लें। पेम का पहला सूचक वजन का उम्र की तुलना में कम हो जाना। पेम का पहला जो सूचक होता है, प्रोटीन एनर्जी मलन्यूट्रिशन का जो पहला सूचक होता है फ्रेंड्स, ये वजन का उम्र की तुलना में कम होना, अंडरवेट फॉर एज होता है, जिसका फ्रेंड्स यूज पेम का शुरुआत में ही पता लगाना होता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है फ्रेंड्स, क्वेश्चन नंबर 11, पढ़ें से और आंसर दें। बताएं फ्रेंड्स क्या होगा इसका राइट आंसर। सिंपल क्वेश्चन है। प्रतिदिन 130 ग्राम से कम कार्बोहाइड्रेट खाने के कारण हो सकता है। अब बताएं फ्रेंड्स क्या हो सकता है। Eating less than 130 gram of carbohydrates per day can be due to. Guess करें फ्रेंड्स क्या होगा इसका राइट आंसर। सिंपल क्वेश्चन है। प्रतिदिन 130 ग्राम से कम कार्बोहाइड्रेट खाने वाले जो व्यक्ति होते हैं उनमें हो सकता है। बताएं फ्रेंड्स क्या हो सकता है। हाइपोग्लाइसेमिया, क्वाशियोरकर, मैरास्मस या फिर कीटोसिस। क्या होगा इसका राइट आंसर, गेस करें फ्रेंड्स। सिंपल क्वेश्चन है। तो देखिए यहाँ पे फ्रेंड्स ऑप्शन सी आपका राइट होगा, मैरास्मस होगा। ठीक है, ऑप्शन सी आपका राइट है, मेरास्मस। अब यहाँ पे आप एक्सप्लेन देख ले कि मेरास्मस एक पेम है। ये क्या है? प्रोटीन एनर्जी मलन्यूट्रिशन है। जो मेरास्मस है ये प्रोटीन एनर्जी मलन्यूट्रिशन है, एक पेम है जो यदि बच्चा प्रतिदिन 130 ग्राम से कम कार्बोहाइड्रेट ले रहा है, यदि कोई भी बच्चा है वो अगर 130 ग्राम से कम कार्बोहाइड्रेट ले रहा है तो एनर्जी की कमी के कारण होता है ऐसा। चलिए क्वेश्चन नंबर 12 है, पढ़ें क्वेश्चन नंबर 12 को और आंसर दें फ्रेंड्स। बताएं क्या होगा इसका राइट आंसर। मेरास्मस डिसीज किसकी डिफिशियंसी से होता है? Marasmus disease is caused by the deficiency of. Option आपकी स्क्रीन पर है, बताएं फ्रेंड्स, बहुत ही सिंपल क्वेश्चन है।
गेस करें क्या होगा इसका राइट आंसर। मेरास्मस डिसीज किसकी डिफिशिएंसी से होता है? Marasmus disease is caused by the deficiency of. तो देखिए फ्रेंड्स ये कैलोरी की कमी से होगा, ठीक है। ऑप्शन सी आपका राइट होगा, कैलोरी की कमी से होगा। चलिए फ्रेंड्स अगला क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर 13। पढ़ें क्वेश्चन नंबर 13 को और आंसर दें। सिंपल क्वेश्चन है, sign of marasmus except, marasmus के लक्षण सिवाय हैं। बताएं फ्रेंड्स एक को छोड़कर बाकी सभी मेरास्मस के लक्षण हैं। गेस करें फ्रेंड्स क्या होगा इसका राइट आंसर। बहुत ही सिंपल क्वेश्चन है friends, sign of marasmus except. तो देखिए फ्रेंड्स सिवियर वोमिटिंग, घातक उल्टी, ठीक है, घातक उल्टी, बहुत ही खतरनाक, बहुत ही ज़्यादा उल्टी होना, ठीक है, ये फ्रेंड्स इसका लक्षण नहीं है, ठीक है। और बाकी ये सभी हैं friends severe wasting of muscles और loss of subcutaneous fat, all of the above. तो यहाँ पे फ्रेंड्स बी आपका राइट होगा, सिवियर वोमिटिंग, इसे छोड़कर बाकी सभी फ्रेंड्स आपके राइट हैं, ठीक है, ये उसके साइन होते हैं। अब यहाँ पे आप एक्सप्लेन देख लें कि मेरास्मस अर्थात कैलोरीज मलन्यूट्रिशन के साइन में मसल्स मास का अत्यधिक वेस्टिंग होना, चेहरा एवं आंखों का डूबा हुआ होना जिससे बच्चा एक बुजुर्ग व्यक्ति की तरह दिखता है, वजन बढ़ने में असफल रहना तथा वजन का कम होना, कम से कम सबकुटेनियस फैट का होना, टिश्यूज टर्गर का लॉस होना, स्किन का ढीला और लटकी हुई लगना, ठीक है, मंकी लाइक फेस, ठीक है, बंदर की तरह जो फेस हो जाना, क्राई करना, चिल्लाना एवं हाथ व पैर पर पिटिंग एडेमा का नहीं होना शामिल होता है फ्रेंड्स। तो चलिए हम फ्रेंड्स नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, क्वेश्चन नंबर 14। पढ़ें क्वेश्चन नंबर 14 को और आंसर दें फ्रेंड्स। बताएं क्या होगा इसका right answer. All of the following are signs and symptoms of child with marasmus except, सिवाय इसके कि निम्नलिखित सभी मेरास्मस वाले बच्चे के लक्षण हैं। बताएं फ्रेंड्स क्या होगा इसका राइट आंसर। गेस करें, ऑप्शन आपके स्क्रीन पर है। All of the following are signs and symptoms of a child with marasmus except. Guess करें फ्रेंड्स क्या होगा इसका राइट आंसर, बताएं, ऑप्शन आपकी स्क्रीन पर है। तो फ्रेंड्स यहाँ पे ऑप्शन सी आपका राइट होगा, मून शेप्ड फेस, ठीक है, ऑप्शन सी आपका राइट है, मून शेप्ड फेस। चलिए फ्रेंड्स अब अगला क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर 15। पढ़ें क्वेश्चन नंबर 15 को और आंसर दें। पहले क्वेश्चन को पढ़ लें अच्छे से, फिर आंसर दें। बताएं क्या होगा इसका right answer. Indwelling urinary catheter, indwelling urinary catheter वाले पेशेंट में hospital acquired urinary tract infection को रोकने के लिए कौन सी नर्सिंग एक्शन को लेना चाहिए? बताएं फ्रेंड्स क्या होगा इसका right answer. Indwelling urinary catheter वाले पेशेंट में hospital acquired urinary tract infection को रोकने के लिए कौन सी नर्सिंग एक्शन को लेना चाहिए? Which nursing action should be taken to prevent hospital acquired urinary tract infection in patient with indwelling urinary catheters? Option आपकी स्क्रीन पर है फ्रेंड्स, गेस करें क्या होगा इसका राइट आंसर। अच्छे से पढ़ लें क्वेश्चन को, समझ लें, फिर आंसर दें। बताएं क्या होगा।
बहुत ही सिंपल क्वेश्चन है फ्रेंड्स और ये मोस्ट रिपीटेड क्वेश्चन है और ज़्यादा से ज़्यादा आप कमेंट बॉक्स में भी आंसर दिया करें फ्रेंड्स। तो देखिए यहाँ पे ऑप्शन डी आपका राइट होगा, maintain a closed urinary drainage system. Option D यहाँ पे आपका राइट है, maintain a closed urinary drainage system. तो यहाँ पे आप एक्सप्लेन देख ले फ्रेंड्स। एक्सप्लेन देखिए फ्रेंड्स, ज़्यादा से ज़्यादा आप एक्सप्लेन को भी पढ़ा करें, क्योंकि अगर क्वेश्चन कभी कभी समझ में नहीं आता है तो एक्सप्लेन पढ़ने से समझ में आ जाता है। और एक्सप्लेन पढ़ने के और भी कई फायदे हैं कि कई क्वेश्चन कंप्लीट हो जाते हैं आपके। Hospital acquired UTI urinary tract infection को अवॉइड करने के लिए एक क्लोज्ड यूरिनरी ड्रेनेज सिस्टम को मेंटेन करना आवश्यक होता है। Always use sterile technique for catheterization अर्थात यूटीआई को अवॉइड करने के लिए ब्लैडर को फ्लश व यूरिन आउटपुट को बढ़ाने के लिए आईवी व ओरल फ्लूइड 3000 ml per day का पर्याप्त इंटेक भी मेंटेन करना चाहिए। तो फ्रेंड्स इसे अच्छे से पढ़ लें कि हॉस्पिटल एक्वायर्ड यूटीआई को अवॉइड करने के लिए एक क्लोज्ड यूरिनरी ड्रेनेज सिस्टम को मेंटेन करना आवश्यक होता है। Always use sterile technique for catheterization अर्थात यूटीआई को अवॉइड करने के लिए ब्लैडर को फ्लश व यूरिन आउटपुट को बढ़ाने के लिए आईवी व ओरल फ्लूइड अर्थात 3000 ml per day का पर्याप्त इंटेक भी मेंटेन करना चाहिए। चलिए फ्रेंड्स अगला क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर 16। पढ़ें क्वेश्चन नंबर 16 को और आंसर दें, बताएं क्या होगा इसका राइट आंसर। पहले क्वेश्चन को पढ़ लें आप, समझ लें, उसके बाद आंसर दें। देखिए फ्रेंड्स सभी सिंपल क्वेश्चन है, ऐसा नहीं कि बहुत ज़्यादा टफ क्वेश्चन है, क्योंकि ये कई कई बार पूछे गए क्वेश्चन है, सभी रिपीटेड क्वेश्चन है और कोई क्वेश्चन डेली नया नहीं बनता है। ठीक है, ये इसी को जो आपके क्वेश्चन पूछे जाते हैं उन्हीं क्वेश्चनों को फिर से दोहरा दिया जाता है फ्रेंड्स। ऐसा नहीं है कि मतलब कि अगर अभी 2 महीने पहले एग्जाम हुआ है और अदर दूसरा एग्जाम लगा है तो उसमें दोहरा दिए जाएंगे, नहीं। ये फ्रेंड्स लगभग 6 मंथ या 3 मंथ के बीच में क्वेश्चन दोहरा दिए जाते हैं। हालांकि सभी नहीं, 2, 4, 6 क्वेश्चन हमेशा, अगर जैसे कि आपका यूपी पीसीएस Staff Nurse का आपका एग्जाम हुआ है तो उसके क्वेश्चन अगर यही 3 महीने बाद कोई एग्जाम लगा होगा तो उसमें 2, 4, 5 क्वेश्चन जरूर देखने को मिलेंगे सेम क्वेश्चन। तो वही क्वेश्चन बार बार दोहराए जाते हैं, इधर उधर कर दिए जाते हैं, कोई डेली नया क्वेश्चन नहीं बनता है फ्रेंड्स। ठीक है, ये बात आप अपने दिमाग से हटा दें कि कोई डेली नया क्वेश्चन बनता है, बट आपके अंदर बस यही गलतफहमी हमेशा रहती है कि नहीं सर कुछ नया, जब नया वीडियो आएगा तभी देखेंगे, नया वीडियो सर डालेंगे तभी देखेंगे। ठीक है, जो ओल्ड वीडियो पड़े हैं, ठीक है, क्लासेस हैं, वो सब बेकार हो गई हैं। जो आपकी मानसिकता है ये अच्छी नहीं है। ठीक है, क्योंकि अगर आप, हम गारंटी लेते हैं कि अगर आप मेरे वीडियो में जितने भी वीडियो पड़े हैं मेरे चैनल पे, अगर आप सभी वीडियो देख लेते हैं तो मैं 100 में 100% कहता हूँ कि आप पूरा 100% पेपर आप सॉल्व करके आएंगे, 100% पेपर फंस जाएगा।
क्योंकि कोई भी एग्जाम फ्रेंड्स इतना टफ नहीं होता है जितना आप लोग समझते हैं, बट आप रिवीजन नहीं करते हैं। रिवीजन ना करने की वजह से हमेशा आप मात खाते हैं। इस वजह से हम हमेशा यही बोलते हैं कि आप ज़्यादा से ज़्यादा रिवाइज करें, जितना हो सके उतना ज़्यादा रिवीजन करें फ्रेंड्स। रिवीजन ही करने से आप परफेक्ट हो सकते हो, क्योंकि practice man makes to any perfect. तो प्रैक्टिस करेंगे फ्रेंड्स, कोई भी व्यक्ति अगर प्रैक्टिस करेगा तो एक दिन ज़रूर परफेक्ट होगा। तो ज़्यादा से ज़्यादा फ्रेंड्स आप प्रैक्टिस करें जितना हो सके। अगर आपको समय नहीं मिला, जब समय मिले, रात में मिले, दिन में मिले, जब भी आपको समय मिले, आप अगर देखिए, आप दूसरे जो वीडियो देखते हैं, आप नाटक के वीडियो देख रहे हैं, कॉमेडी के वीडियो देख रहे हैं, जब तक आपको सफलता ना मिल जाए तब तक आप इन सब से दूरी बना कर रखें तो ज़्यादा बेहतर है, क्योंकि आप समय को ना बर्बाद करें, ठीक है। अगर आप समय बर्बाद करेंगे तो समय आपको बर्बाद कर देगा। देखिए अंग्रेजी में भी कहावत है कि if you spoil time, time will you spoil, if you spoil time, time will you spoil, ठीक है। अगर आप समय को बर्बाद करेंगे तो समय आपको बर्बाद कर देगा। तो इस वजह से आप समय मत बर्बाद करें और अच्छे से पढ़ें। क्वेश्चन नंबर 16 है, इसे पढ़ें और आंसर दें। Saline water is used to inflate the catheter balloon because, catheter गुब्बारे को फुलाने के लिए खारे पानी का उपयोग किया जाता है। बताएं फ्रेंड्स क्यों, गेस करें क्या होगा इसका right answer. Saline water is used to inflate the catheter balloon because, catheter गुब्बारे को फुलाने के लिए खारे पानी का उपयोग किया जाता है क्योंकि। अब ऑप्शन आपकी स्क्रीन पर है, बताएं क्या होगा इसका राइट आंसर। तो देखिए फ्रेंड्स यहाँ पे ऑप्शन ए आपका राइट होगा, saline crystallizes and result in incomplete deflation of balloon. Saline crystallizes and result in incomplete deflation of balloon. Option B यहाँ पे आपका राइट है। अब यहाँ पे आप एक्सप्लेन देख लें कि आमतौर पर फोलेस कैथेटर को इन्फ्लेट करने में सैलाइन सॉल्यूशन का उपयोग होता है। फ्रेंड्स ये आप फोलेस कैथेटर तो समझते होंगे कि फ्रेंड्स जब पेशाब की जो नली होती है उसके द्वारा फ्रेंड्स कोई कैथेटर डाला जाता है तो फ्रेंड्स उसमें उसे यहाँ पे फ्रेंड्स रोकने के लिए ताकि वो निकल ना जाए तो वहाँ पे फ्रेंड्स एयर उसे गुब्बारा जो होता है फ्रेंड्स उसे फुलाया जाता है, ठीक है, जिसे फ्रेंड्स पेशाब की थैली बोलते हैं, ठीक है। जो पेशाब की थैली होती है उसमें फ्रेंड्स जो कैथेटर डाले जाते हैं, ठीक है, नली डाली जाती है उसके अंदर, ठीक है। तो यही आपका जो फोले कैथेटर है, ठीक है। आमतौर पर फोले कैथेटर को इन्फ्लेट करने में सैलाइन सॉल्यूशन का उपयोग होता है क्योंकि नॉर्मल सैलाइन के साल्ट का क्रिस्टलाइज होने से बैलून रैप्चर होने पर बैलून डिफ्लेट नहीं हो पाता है, ठीक है।
चलिए फ्रेंड्स क्वेश्चन नंबर 17 है, इसे पढ़ें और आंसर दें। क्वेश्चन को पढ़ लें और आंसर दें फ्रेंड्स। सिंपल क्वेश्चन है। यूरिनरी कैथेटर को खींचने से बचाने के लिए नर्स को रोगी पर कैथेटर को टेप करना चाहिए। देखिए फ्रेंड्स जो यूरिनरी कैथेटर होता है फ्रेंड्स, मैंने अभी बताया फ्रेंड्स, जो थैली होती है, ठीक है, जो मूत्राशय वगैरह की जो थैली होती है, क्योंकि बहुत से मरीज ऐसे होते हैं जिनका सीजर वगैरह होता है तो वो उन्हें बार बार उठकर पेशाब करने वगैरह जाने में फ्रेंड्स, यूरिन आउटपुट करने में प्रॉब्लम्स होती है। तो उनको फ्रेंड्स क्या किया जाता है कि पेशाब नली में ही फ्रेंड्स यूरिनरी कैथेटर को डाल दिया जाता है, ठीक है। जो यूरिनरी कैथेटर होता है उसे डाल दिया जाता है ताकि वो कहीं पर ना जाए, ठीक है। बार बार उसे उठने में प्रॉब्लम्स होती है, तो इस वजह से उसको ऐसा किया जाता है फ्रेंड्स, यूरिनरी कैथेटर डाल दिया जाता है ताकि उसे कोई प्रॉब्लम्स ना हो और आराम से यूरिन आउटपुट आउट हो जाए, ठीक है, यूरिन आउटपुट हो जाए। तो यहाँ पे friends to avoid pulling on the urinary catheter the nurse should tape the catheter to the patient. पढ़िए क्वेश्चन को अच्छे से। यूरिनरी कैथेटर को खींचने से बचने के लिए नर्स को रोगी पर कैथेटर को टेप करना चाहिए। जो ये फ्रेंड्स इसे, क्योंकि फ्रेंड्स कभी कभी क्या होता है कि टेप इधर उधर निकलने से या थोड़ा सा हल्का टहलने से कभी कभी निकल जाती है, इस वजह से इसे अच्छे से टेप करना चाहिए, ठीक है। तो बताएं, देखिए फ्रेंड्स इसे कहाँ पे टेप करना चाहिए यहाँ पे पूछा गया है, तो अपर थाई, ठीक है, जो जांघ के ऊपरी भाग में इसे टेप कर देते हैं फ्रेंड्स, इसे अच्छे से चिपका देते हैं ताकि ये फ्रेंड्स खिंचाव ना करे, ठीक है, खींचे ना और बाहर ना निकले। तो फ्रेंड्स यहाँ पे आप एक्सप्लेन देख लें कि यूरेथ्रा और ब्लैडर की नेक पर खिंचाव, जो यूरेथ्रा होती है फ्रेंड्स और जो ब्लैडर होती है इसके नेक पर क्या होता है, खिंचाव और लगातार फ्रिक्शन होने से बचाने के लिए ऐसा किया जाता है, ठीक है, ताकि ना यूरेथ्रा और क्या कहते हैं कि ब्लैडर की नेक पर खिंचाव ना हो, इसलिए लगातार फ्रिक्शन से बचने के लिए ऐसा किया जाता है, कैथेटर को अपर थाई के आंतरिक भाग पर टेप कर दिया जाता है फ्रेंड्स, ठीक है, इसे टेप करते हैं ताकि प्रॉब्लम ना हो फ्रेंड्स। अब यहाँ पे फ्रेंड्स ये क्वेश्चन नंबर 18 है, इसे भी पढ़ लें और आंसर दें। बताएं क्या होगा इसका राइट आंसर। यूरिन को आते हुए देखने से पहले गुब्बारे को फुलाने से निम्न परिणाम हो सकते हैं। बताएं फ्रेंड्स क्या होगा इसका राइट आंसर। यूरिन को आते हुए देखने से पहले गुब्बारे को फुलाने से निम्न परिणाम हो सकते हैं। Inflating the balloon before you see urine coming can have the following consequences. बताएं क्या होगा इसका राइट आंसर। यूरिन को आते हुए देखने से पहले गुब्बारे को फुलाने से निम्न परिणाम हो सकते हैं। अब कौन कौन से परिणाम हो सकते हैं फ्रेंड्स, बताएं क्या होगा इसका राइट आंसर। तो देखिए फ्रेंड्स यहाँ पे ऑप्शन ए आपका राइट होगा, यूरेथ्रल ट्रामा हो सकता है, ठीक है, ऑप्शन ए आपका राइट है। अब यहाँ पे आप एक्सप्लेन देख लें फ्रेंड्स की because expansion of balloon into urethra can traumatize the urethra. Because expansion of balloon into urethra can ट्रामाटाइज, यहाँ पे फ्रेंड्स ट्रामाटाइज the urethra. ये फ्रेंड्स हमारा लास्ट क्वेश्चन था 18 नंबर। और फ्रेंड्स अगर कोई भी क्वेश्चन है जो नहीं समझ में आया है तो फ्रेंड्स आप हमारे व्हाट्सएप ग्रुप नंबर पर हमसे आप संपर्क कर सकते हैं। हमारा व्हाट्सएप ग्रुप नंबर है 8009031680। ठीक है, ये हमारा व्हाट्सएप ग्रुप नंबर है 8009031680। फ्रेंड्स कोई भी आपको क्वेरी हो या कोई भी क्वेश्चन ना समझ में आया हो, हम उसको दोबारा बता देंगे फ्रेंड्स, कमेंट बॉक्स के माध्यम से बता देंगे, या फिर आप हमसे व्हाट्सएप पर भी पूछ सकते हैं, वहाँ पर भी हम आपको बता देंगे। ठीक है, कोई भी समस्या हो किसी भी क्वेश्चन पे आप बेहिचक फ्रेंड्स हमसे पूछ सकते हैं। ठीक है, जितनी जल्दी हो सकेगा आपको एडवांस रिप्लाई दिया जाएगा। तो चलिए फ्रेंड्स मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए बाय बाय एंड टेक care.